Hey everyone, this is Sameer here, welcome back to another interesting video. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे होंगे यार, तुम्हें सबसे पहले कौन सी programming language पढ़नी चाहिए और क्यों पढ़नी चाहिए। तो इसके जो पीछे रीज़न है वो भी जान रहे होंगे यार क्यों पढ़नी चाहिए। तो अगर तुम CS student हो तो तुम्हें पता होगा यार कि जो कॉलेज में सबसे पहले programming language कॉलेज वाले हम लोग को पढ़ाते हैं वो होती है सी। तो अगर जो नॉन IT background से हैं या 8th 7th class के बच्चे हैं उनको बता दो यार, जो एक सी एक programming language होती है। पहले बात करते हैं programming language होती क्या है। चलो यार देख लो यार तुम भी, अगर तुम्हें पता हो, तुम CS के स्टूडेंट हो तो तुम्हें तो पता ही होगा। अगर बात कर लेते हैं तो यार देखो, programming language होती है कंप्यूटर की भाषा। जैसे कि हम इंसान की एक लैंग्वेज होती है, यहाँ पर हम लोग हिंदी बोलते हैं, इंसान की तुम लैंग्वेज समझ सकते हो। वैसे इंडिया में मोस्टली लोग हिंदी बोलते हैं, तो हिंदी क्या है, कम्युनिकेशन का जरिया है। जैसे कि मैं अपनी बात दूसरे लोग को समझा सकता हूँ, ये हमारा होता है भाषा। तो ऐसी ही कंप्यूटर की भी एक भाषा होती है जिसको बोलते हैं हम programming language. तो programming language की मदद से आप कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दे सकते हो, अपनी बात समझा सकते हो कि भैया तुझे ये करना है, मेरे लिए एक गिलास दूध लेके आ। ये तो नहीं बोल सकते, मगर तुम उसको इंस्ट्रक्शन दे सकते हो जो वो पॉसिबल है वो कर सकता है कि यार मेरे लिए एक प्रोग्राम जनरेट कर दो जिससे कि मुझे लाइक पता करना हो कि यहाँ पर ऐसे कितने ऐसे लोग बैठे हैं जो कि 18+ हैं, ऐसा करके कुछ जो प्रोग्राम है आप वो कंप्यूटर से करवा सकते हो। तो programming language एक भाषा है जिसके जरिए आप कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दे सकते हो, सिंपल, that's it. तो यार बात करते हैं, अपने टॉपिक पे आते हैं कि किस तरीके आपको सबसे पहले programming language कौन सी पढ़नी चाहिए और क्यों पढ़नी चाहिए। तो यार मैं कुछ सिचुएशन दूंगा, अगर उस सिचुएशन में अगर आप आते हो तो आपको उसके अकॉर्डिंग उस programming language को सीखना चाहिए, ठीक है। तो चलो यार फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस बात करते हैं कि आपको सबसे पहले कौन सी programming language सीखनी चाहिए। अगर मैं डायरेक्ट बोलूँ तो भैया जाके सी सीख लो, नहीं, ये आंसर नहीं है सही। सिनेरियो जैसे कि मैंने बताया था, कुछ मैं सिचुएशन दूंगा, उस सिचुएशन में अगर आप आते हो तो सबसे पहले आपको वही programming language सीखनी चाहिए। डजेंट मैटर अभी जो साल चल रहा है उस साल के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। आप ये मत सोचना कि वो ओल्ड टेक्नोलॉजी या न्यू टेक्नोलॉजी जो मैं लेके आया हूँ वो भैया बिल्कुल पीक पे चल रही है आज के टाइम पे, आज के जनरेशन में पीक पे चल रही है, वही टेक्नोलॉजी मैं लेके आया हूँ। तो यार सबसे पहले बात करते हैं कि तुम्हें कैसे तुम चूज़ करोगे कि यार तुम्हें कौन सी programming language करनी चाहिए। मैं बताने वाला नहीं हूँ भाई कि मैं ये बोल दूँ तुम सी सीख लो या कुछ और सीख लो, java सीख लो, नहीं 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 भाई, तुम खुद डिसाइड करोगे। देखो कैसे, तो यार देखो, अगर तुम फर्स्ट ईयर हो, अभी फर्स्ट ईयर में हो, अभी तुमने रिसेंटली कॉलेज में एडमिशन लिया है, या सेकंड ईयर भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तुम्हें क्या करना है, कोई भी programming language सीखने से पहले तुम्हें अपना खुद का रीज़न समझना है कि भैया मैं programming language उसको क्यों सीखूँ। अगर तुम्हारा इंटरेस्ट है कि भैया मुझे क्या करना है, मैं भी कुछ नहीं जानता हूँ, मेरे को वेबसाइट बनाना है, मेरा ये एम है कि भाई आगे चल के मुझे वेब डेवलपर बनना है, वेबसाइट बनाना है, तो उसके अकॉर्डिंग तुम्हें अपनी फर्स्ट programming language चूज़ करनी चाहिए। या फिर मेरा एम है एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाना, तो भैया उसके अकॉर्डिंग फिर तुम्हें अपनी programming language को चूज़ करना है। जैसे कि अगर तुम वेबसाइट बनाना चाहते हो तो तुम्हें यार PHP को अपनी as a first programming language प्रेफर करना है, क्योंकि तुम भैया वेबसाइट बनाना चाहते हो, वेब डेवलपर में जाना चाहते हो, तुम्हें PHP को देना है। अगर तुम एंड्रॉयड में जाना चाहते हो, एप्लीकेशन बनाना चाहते हो, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक जैसी, तब तुम्हें java को प्रीफर देना चाहिए। java के बाद फिर वो कॉटलिन में तुम कर लोगे, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। बट जो फर्स्ट programming language की मैं बात कर रहा हूँ तो वो java को तुम्हें देनी चाहिए। अगर तुम AI ML में जाना चाहते हो, रोबोटिक्स में जाना चाहते हो, तो तुम्हें python को प्रीफर देना चाहिए। यार ये है सही आंसर। ऐसा किसी की बात में मत आना कि कोई बोल दे कि भैया तुम कुछ और सीख लो तो तुम कुछ और सीख लो, नहीं, तुम्हें खुद डिसाइड करना है। हम लोग तो बस यार मैं क्या कर सकता हूँ, तुम्हें एक गाइडेंस ही दे सकता हूँ। तुम्हें खुद डिसाइड करना है कि तुम कौन से सिचुएशन में आ रहे हो, तुम्हें आगे क्या करना है, तो उसके अकॉर्डिंग तुम कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ करो। मैं अब बता देता हूँ, देखो अगर तुम्हें वेब डेवलपर बनना है, वेबसाइट बनाना है, तो तुम PHP choose करो अपनी फर्स्ट programming language. अगर तुम्हें सेकंड में ये है कि अगर तुम्हें एंड्रॉयड डेवलपर बनना है, एप्लीकेशन बनानी है, तब तुम चूज़ कर सकते हो java को as a first programming language. अगर तुम्हें रोबोटिक्स में AI और ML में जाना है तो तुम चूज़ कर सकते हो python को, ठीक है। तो ये I think तुम्हारा जो मैंने तीन आंसर दिए थे इससे कुछ डाउट क्लियर हुआ होगा। अब बात करते हैं यार कॉलेज की। तो देखो यार कॉलेज में तुम जाओगे, फर्स्ट ईयर में एंटर होगे, तो सिनेरियो क्या है उसकी सिनेरियो मैं बता रहा हूँ। तो यार वो लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले तुम्हें सिखाते हैं सी programming language. तो यार सी programming language भी तुम्हें सीखना ही पड़ेगा, वो लोग सिखाएंगे, सीखना ही पड़ेगा, फिर आगे तुम्हें एग्जाम भी देना पड़ेगा। तो देखो सिस्टम क्या है, सारी programming language ऑलमोस्ट सेम होती हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना, इसमें कोई मिथ नहीं है। ऑलमोस्ट सेम होती है, सिर्फ और सिर्फ सिंटेक्स और कुछ फीचर्स जो होते हैं वो ऐड ऑन हो जाते हैं और कुछ नहीं है। तो अगर तुम कॉलेज में हो तो तुम्हें यार सी सीखनी पड़ेगी। एक मैं सिनेरियो बताता हूँ क्या हुआ कि यार मैं जब फर्स्ट ईयर में था तो क्या हुआ कि हमारे सर ने बोला कि यार एक प्रोग्राम लिखो जो सिंपली दो नंबर्स को प्लस करने का प्रोग्राम था यार, बहुत सिंपल था, फर्स्ट ईयर में यही कराते हैं। तो वो सी का कोई प्रोग्राम थे करवा रहे थे सर, उन्होंने बोला क्लास में सबसे पूछा कौन कर सकता है, 40 बच्चे के आसपास हैं हम लोग। तो यार फर्स्ट ईयर में किसी को क्या पता चलता है, वैसे भी मैं ऐसे बैकग्राउंड से हूँ कि भैया मैंने 12th में और 9th में 10th में कभी भी programming नहीं पढ़ी थी। मैंने एडमिशन से पहले मैंने अच्छे से रिसर्च करके सी लैंग्वेज थोड़ी थोड़ी बहुत मैंने कर ली थी यार, तो मुझे पता था कि दो नंबर को किस तरीके से प्रिंट कर सकते हैं, अर्थमेटिक ऑपरेटर, ये सब मुझे पता था उस टाइम। तो फिर मैंने रेज हैंड करके तुम्हारे भाई ने प्रोग्राम किया और सब इम्प्रेस हो गए। तो ये काम अगर तुम्हें करना है तो तुम्हें पहले ही करना पड़ेगा। जो सी लैंग्वेज है वो तुम पहले कर लो, और सी के साथ साथ तुम्हें अगर जो आगे करना है, जैसे कि तुम्हें अगर वेब डेवलपर बनना है तो PHP भी सीखो। मैं बोला यार सब सेम है, कंफ्यूजन मत रहना कि ऐसा मत समझना कि यार एक टाइम पे बिगिनर दो लैंग्वेज को कैसे पढ़ सकता है, क्यों नहीं पढ़ सकता भाई, क्यों नहीं पढ़ सकता, सब कर सकते हो यार। मैं कहता हूँ ऑलमोस्ट सिमिलरिटीज़ हैं यार, जैसे कि मान के चलो कि सी में तुम्हें लूप्स पढ़ना है तो यार PHP में भी तुम लूप्स पढ़ोगे, सी में अगर तुम कंडीशनल स्टेटमेंट पढ़ोगे तो PHP में भी तुम कंडीशनल स्टेटमेंट पढ़ोगे, सिर्फ सिंटेक्स का फ़र्क पड़ता है, तो तुम कर लोगे। ये डाउट मत करना कि मैं एक टाइम पे मैं दो programming language को नहीं पढ़ सकता, पढ़ सकते हो। पहले तो तुम्हें सी करना ही करना है, कॉलेज की जो पढ़ा रहे हो पढ़ते ही चलो, तो फिर उसके बाद तुम्हें अपना जो लॉन्ग टर्म है, लॉन्ग विजन है, उस पर तुम्हें ज़्यादा फोकस करना है, उसके अकॉर्डिंग तुम्हें अपनी programming language को चूज़ करना है।
तो यार कुल मिला के अगर मैं वीडियो का कंक्लूजन निकालूँ तो यार तुम अगर स्टूडेंट हो कॉलेज में तो तुम्हें सी तो पढ़नी पड़ेगी, कॉलेज वाले जो तुम्हें पढ़ा रहे हैं वो पढ़ो, क्योंकि यार वहाँ पे भी हमें अच्छा इंप्रेशन जमाना है ना, जैसे मैंने बताया था अपना एग्जाम्पल, वैसा इंप्रेशन तो जमाना है, तो उसके लिए तुम्हें कॉलेज का जो पढ़ाई सिलेबस है उसको पहले से तुम्हें कर लेना है। उसके बाद फिर तुम्हें देखना है यार कि भाई मेरे को करना क्या आगे, मैं किस पोजीशन पर मेरे को इंटरेस्ट आ रहा है, मेरे को वेबसाइट बनाने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है या एप्लीकेशन बनाने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है या सॉफ्टवेयर बनाने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है या फिर AI और ML में ज़्यादा मज़ा आ रहा है। तो जिसमें तुम्हें ज़्यादा मज़ा आ रहा है ना उसके अकॉर्डिंग वो programming language तो चूज़ करो और फिर उसको सीखना स्टार्ट कर दो। अगर तुम मुझे पूछोगे यार कि भाई प्लेटफॉर्म बता दो, तुमने तो ये बता दी कि ये programming language सीख लो अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग प्लेटफॉर्म, तो यार बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, तुम्हें पता होगा। मैं रिकमेंड करूँगा W3 school, बहुत simple neat and clean website है, वहाँ तुम जाओ, तुम्हें जो भी programming language है वो तुम्हें मिल जाएगी वहाँ पे मोस्टली। तो वहाँ से जाके तुम अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो। और इस अगर तुमने ये फॉलो किया ना यार, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ सेकेंड ईयर तक, अगर तुम फर्स्ट ईयर में हो, फर्स्ट ईयर में मेरी बात मान के फॉलो करते हो तो सेकेंड ईयर तक तुम अर्निंग भी करने लग जाओगे, बिल्कुल सच बोलो, अर्निंग भी करने लग जाओगे, कमाने भी लग जाओगे, हो सकता है तुम अपनी फीस भी निकाल लो अगर तुम इस बात को अच्छे से फॉलो करते हो तो। तो यार I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। मैं ऐसे ही कूल और इंटरेस्टिंग वीडियो गाइडेंस रिलेटेड आप लोग के लिए लाता रहता हूँ, तो अगर स्टे ट्यून रहना है और अच्छी जो गाइडेंस वाली वीडियो चाहिए तो भैया सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।